Hello friends, welcome to Unacademy. मैं कृतिका स्वागत करती हूं आप सभी का Unacademy UGC NET channel पे। सबसे पहले दोस्तों आप सभी को वेरी गुड आफ्टरनून गाइस। तो गाइस सबसे पहले जितने भी लोग मेरे साथ में जुड़ चुके हैं आप सभी को गुड आफ्टरनून। और इसी के साथ साथ एक बार आप सभी से रिक्वेस्ट है कि एक बार आप क्लास को शेयर कर दें। शेयर करने से क्या होगा, सारे लोग जितने भी आपका सर्कल है, Geography का जो सर्कल है, वहाँ तक हमारी क्लास का नोटिफिकेशन पहुँच जाएगा, ताकि मैक्सिमम लोग हमारे ये 15 डेज के Crash Course सीरीज में हमारे साथ में जुड़ सकें। जितने लोग मेरे साथ में जुड़े हैं सब लोग रेडी हो जाएं, क्योंकि आज हमारे क्वेश्चन आंसर थोड़े से स्पेशल होने वाले हैं, यूनिक क्वेश्चन आंसर्स होने वाले हैं। उसके पहले जो भी आज क्लास में पहली बार आए हैं उन्हें मैं बता दूं गाइज, मेरा नाम है Kritika Pareek. आप लोगों के लिए मैं यहाँ पे क्लासेस लेकर आती हूँ Geography की। तो जो भी मेरे दोस्त हैं जो मेरे साथ में Geography पढ़ना चाहते हैं, geography by Kritika Pareek, Unacademy पर मैं एजुकेटर हूँ। यूट्यूब के क्लासेस के साथ साथ Unacademy ऐप पर भी मैं क्लासेस लेती हूँ। तो अगर आप मेरे साथ में जुड़ना चाहते हैं Unacademy की स्पेशल क्लासेस की सीरीज में, जी हाँ, आप लोगों के लिए दोस्तों free of cost specially morning में 10 ए एम पे, सॉरी 8 ए एम पे आपके लिए मैं बिल्कुल free of cost geography MCQ series में चलाती हूँ। अभी हमारी Geography की दो टाइप की MCQ सीरीज चल रही है। पहली होती है हमारी सुबह 8 बजे स्पेशल क्लास में और दूसरी होती है यूट्यूब पे दोपहर को 2 बजे। एक में अंतर सिर्फ दोनों में इतना है कि अलग-अलग क्वेश्चंस होते हैं। कोई ये देखिए कि सुबह के क्वेश्चंस को रिपीट किया जाता है, ऐसा नहीं होता है। तो आप लोगों के लिए गाइस चांस है मैक्सिमम MCQs को अटेम्प्ट करने का और अपने जो डाउट्स हैं उनको क्लियर करने का, क्योंकि एक चीज़ तो आप सभी जानते हैं कि Geography के एग्जाम में अब ज़्यादा दिन नहीं है। आज 30 तारीख हो चुकी है, 12 नवंबर को आपकी एग्जाम होनी है। और जैसे कि आप सभी को पता है कि एडमिट कार्ड भी आप लोगों के आ चुके हैं Geography के। तो जिन्होंने अभी तक अपने एडमिट कार्ड डाउनलोड नहीं किए हैं, पहले, अ, अपने क्लास होने के बाद में एडमिट कार्ड जाएं, देखें एनटीए की वेबसाइट पे ऑफिशियली एडमिट कार्ड आ चुके हैं। वहां पे आपको आपके सेंटर का पता चलेगा। तो आपको थोड़ा सा प्रिपरेशन हो जानी चाहिए आपकी कि आपका सेंटर कहाँ आया है, कितना दूर आया है, इसके बारे में आपको जानकारी होनी चाहिए। तो एडमिट कार्ड आ चुके हैं, इसका मतलब ये है कि 12 तारीख फिक्स है एग्जाम की, उसके, उसके आगे पीछे का कोई स्कोप नहीं है कि अब एक्सटेंड होगी या नहीं होगी, फिक्स है 12 नवंबर को एग्जाम होनी है, मतलब होनी है। तो इसीलिए दोस्तों आपके लिए डबल बेनिफिट, मतलब कि डबल धमाका मैं लेकर आई हूँ आपके लिए। Unacademy पर मैं स्पेशल क्लासेस अवेलेबल मैं करवाती हूँ, ठीक है। इसी के साथ साथ Geography MCQ सीरीज सुबह 8 बजे होती है फ्री ऑफ कॉस्ट। अब काफ़ी लोग इस चीज़ को लेके कंफ्यूज रहते हैं कि आखिर हम इस सीरीज से जुड़े कैसे। लाइक यूट्यूब पे तो आपको चैनल का नाम पता है, आपने चैनल सब्सक्राइब किया है, आपको नॉलेज है, बट अगर हमें जुड़ना है स्पेशल से तो कैसे जुड़े? तो करना कुछ नहीं है दोस्तों, सबसे पहले अपने फ़ोन में डाउनलोड कीजिए Unacademy लर्निंग ऐप।
बिल्कुल बहुत ही ज़्यादा एमबी का ऐप नहीं है और लेकिन बहुत काम का ऐप है। तो Unacademy लर्निंग ऐप आपको डाउनलोड करना है। Unacademy लर्निंग ऐप डाउनलोड करने के बाद में गाइस आपको वहाँ पे अलग अलग कैटेगरीज नजर आएगी, क्योंकि Unacademy पर गाइस यूपीएससी से लेके आपके स्टेट पीसीएस, नेट से लेके टेट तक सभी सारी ही क्लासेस की, सारी ही एग्जाम्स की तैयारी करवाई जाती है। तो आपका क्योंकि गोल है NTA ugc net, तो Unacademy पर गोल में आपको चूज कर लेना है NTA ugc net. ध्यान रखिएगा दो टाइप के नेट हैं, एक है सीएसआईआर, दूसरा है एनटीए। आपको NTA ugc net select करना है। वहां पे आपको सेलेक्ट करना, वहां पर आपको करना है Kritika Pareek, K R I T I K A P R double E K, इसी नाम से मेरी प्रोफाइल है। वहां जैसे ही आप सर्च करेंगे आपको कुछ मेरी ऐसी प्रोफाइल नजर आ जाएगी। तो गाइज उसको करने के बाद में आपको यहाँ पे फॉलो का बटन दिखेगा, तो आप फॉलो का बटन दबाइए, मुझे फॉलो कीजिए। फॉलो इसलिए करा रही हूँ ताकि क्लासेस के नोटिफिकेशन आपको टाइम टू टाइम मिलते रहें। यहाँ तक का क्लियर है। तो जैसे ही आपने Unacademy लर्निंग ऐप पर गए, आपने खुद को एनरोल करवा लिया, उसके बाद में आपके पास में खुल जाती है मेरी सारी क्लासेस, जैसे कि आप यहाँ देख सकते हैं फ्री क्लासेस आप मेरी सारी वॉच कर सकते हैं। तो जैसे कि मैंने बताया कि मैं यूट्यूब पे क्लास लेने के साथ साथ स्पेशल में भी क्लास लेती हूँ, और स्पेशल में क्लास लेने के साथ साथ गाइस मैं Unacademy, Unacademy प्लस पर भी क्लास लेती हूँ। Unacademy प्लस जो कि है एक इतना बेनिफिशियल जिसके बारे में हम सभी जानते हैं। Unacademy प्लस पे गाइस आपके कंप्लीट पेपर वन और आपका पेपर टू, पेपर टू मतलब आपका Geography, वहां पे पेपर टू के पचास से ज्यादा सब्जेक्ट्स अवेलेबल हैं। तो अगर आप Unacademy प्लस पे मेरे साथ में पढ़ना चाहते हैं, पेड सब्सक्रिप्शन लेना चाहते हैं, तो दोस्तों जल्दी कीजिए, क्योंकि ये जो आपको यहाँ पे नजर आ रहा है प्राइस ऑन हाइक, जी हाँ बिल्कुल आज तीस तारीख हो चुकी है, आपके पास में आज का और कल का दिन बाकी है। एक तारीख से आपकी फीस में पंद्रह परसेंट की बढ़ोतरी हो रही है, यानी कि अभी जिस फीस को आप ग्यारह हज़ार पाँच सौ पचास में ले रहे हैं, जो एक साल का सब्सक्रिप्शन है, उसके आपको देने पड़ेंगे तेरह हज़ार रुपये। तो इसमें कुछ मुझे बेनिफिट नहीं नजर आता है। दो दिन पहले लीजिए चाहे दो दिन बाद में लीजिए, अगर फायदा हो रहा है तो फायदा होना पहले है। तो जितने लोग सब्सक्रिप्शन लेना चाहते हैं गाइस, फर्स्ट ऑफ नवंबर के पहले अपना सब्सक्रिप्शन ले लें, क्योंकि मैं इसलिए बता रही हूँ क्योंकि मैं भी आप लोगों के लिए फाउंडेशन बैच अभी चला रही हूँ, जहां पर अभी हम क्लाइमेटोलॉजी पढ़ रहे हैं। हिंदी इंग्लिश दोनों लैंग्वेज में पढ़ाती हूँ, पीडीएफ भी दोनों लैंग्वेज में अवेलेबल करवाती हूँ, कोई लोड नहीं है। सब्सक्रिप्शन में अगर आप अपनी फीस में और डिस्काउंट चाहते हैं तो गाइस रेफरल कोड यूज कर सकते हैं UGC ten for instant ten percent discount. Referral code use करने से आपको टेन परसेंट डिस्काउंट तो मिलता ही है। इसी के साथ साथ मैं आपकी कंप्लीट तैयारी कराती हूँ पेपर वन की भी और पेपर टू की भी। जी हाँ, जैसे कि आप यहाँ देख सकते हैं कंप्लीट पेपर वन और पेपर टू की तैयारी आप लोगों की यहाँ पे हो जाती है। करना कुछ नहीं है, जैसा कि मैंने आपको बताया था कि आपको आपका गोल चूज करना है, तो यहाँ पे इतने गोल आपको दिखाई देंगे, इंजीनियरिंग, मेडिकल, मैनेजमेंट, लैंग्वेजेस। इसी में आपको यहाँ पे नजर आ जाएगा NTA ugc net. गोल आपने आपका सेलेक्ट कर लिया है। आफ्टर सेलेक्ट योर गोल आपको प्लस को सब्सक्राइब करना है। यहाँ पर सबसे पहले बटन आपको प्लस का नजर आने वाला है। प्लस को आपने सब्सक्राइब किया, उसके बारे में जानना है आपको। प्लस पे टैप करने के बाद में गेट सब्सक्रिप्शन, बिल्कुल इजी मेथड है। गेट सब्सक्रिप्शन पे आप चले गए, देन आपको गाइस गेट सब्सक्रिप्शन पे जाने के बाद में प्लान आपके सामने आ जाएंगे। यहाँ जो आपको अभी 11,550 नजर आ रहा है, ये बहुत जल्दी आपको 13,000 दिखेगा अगर आप आज और कल में सब्सक्रिप्शन नहीं लेते हैं तो। तो गाइस अपनी फीस पे डिस्काउंट लेने के लिए 11,550 पे डायरेक्ट पे करने से पहले इसको जरूर देखिएगा, जहां पे पूछा जाएगा हैव ए रेफरल कोड, मतलब कि आपके पास में कोई कोड है जिससे आप डिस्काउंट लेना चाहते हैं, तो आप बोलेंगे बिल्कुल हमारे पास में कोड है, वहां अप्लाई कर देना है आपको ugc 10, ये आपको वहां पे अप्लाई कर देना है। जैसे ही आप अप्लाई करेंगे कुछ इस तरह का सिंबल आपको स्क्रीन पे नजर आएगा, जहां पे 10% off with referral code UGC 10, ना केवल नेट में दोस्तों बल्कि Unacademy का चाहे आप कोई भी सब्सक्रिप्शन लीजिए, सभी में आपको ये रेफरल कोड काम करने वाला है, सब में आपको 10% डिस्काउंट दिलाएगा ugc 10। तो गाइस उम्मीद करती हूँ आप सभी को समझ में आ गया होगा कि आपको सब्सक्रिप्शन कैसे लेना है। मैं इसलिए इतना डिटेल में बता रही हूँ क्योंकि आज और कल का टाइम ही आपके पास है, उसके बाद में आपके पास में टाइम नहीं बचेगा। तो देखिए फिर आपकी फीस हो जाती है दस हज़ार तीन सौ पचानवे रुपये। अगर आप स्पेशल क्लास रेगुलर ले रहे हैं और आपके पास में अच्छे खासे क्रेडिट स्कोर हैं तो 10% तक आप वहां पर भी कम करवा सकते हैं। डेबिट कार्ड से, क्रेडिट कार्ड से पेमेंट कर सकते हैं। जिन्हें लगता है कि हम एक साथ इतना पेमेंट नहीं कर पाएंगे, आप लोगों के लिए बिना किसी इंटरेस्ट पे ईएमआई ऑप्शन भी अवेलेबल है। ईएमआई आएगी आपके लगभग लगभग एट हंड्रेड रुपीज़ पर मंथ की। तो आप सोचिए नेट का पेपर 1, पेपर 2 आठ सौ रुपये में पूरा पूरा आठ सौ रुपये में महीने में मिल रहा है। इसका मतलब 25 से 30 रुपये एक दिन का खर्चा है। अब आप सोच लीजिए कि कितना बेनिफिट में जा रहे हैं। तो जल्दी से जाइए दोस्तों, सब्सक्रिप्शन ले लीजिए और 10% डिस्काउंट पाने के लिए रेफरल कोड UGC10 use करना ना भूलें। और उम्मीद करती हूँ आप सभी ने इसी दौरान क्लास को बैक टू बैक शेयर किया होगा। अगर नहीं किया है तो फिर से शेयर कर दीजिए, क्योंकि अब मैं शुरू करने जा रही हूँ हमारी आज की बहुत ही धमाकेदार mcq सीरीज। सभी लोगों से आज हम mcq सीरीज शुरू करने जा रहे हैं। तो इस सीरीज का हमारा पहला सवाल आ रहा है आपकी स्क्रीन पे दोस्तों। ये आता है आपके लिस्टिंग से। पहले नंबर पे बन रही है आपके लैंडफॉर्म, दूसरे नंबर पे बन रहा है उनका प्रोसेस, लाइक कास्ट आपके निक पॉइंट हो गया, सिंक होल हो गया, पॉइंट बार हो गया और आपका अकॉर्डेंट समिट हो गया। किस किस टाइप के आ, आपके आ, मतलब प्रोसेस से ये बनता है। तो इसके लिए आपको मुझे जल्दी से आंसर बता देना है। 30 सेकंड का समय है आपके पास में, इससे ज्यादा नहीं है। आप अपने घरों में बैठ के कॉपी में अपना आंसर लिखिए और प्लस टू करते चलिए, कोई प्रॉब्लम नहीं है। जल्दी से इसका आंसर बताएं दोस्तों। यहाँ पे इसको करेक्ट करिएगा, यहाँ पर है ए, यहाँ पे है बी, फिर आता है सी, देन आता है डी। ओके, तो इसको करेक्ट कर लीजिएगा।
चलिए तो देखिए दोस्तों, यहाँ पे इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा हमारा बी। बी से मेरा मतलब ये था कि आपके जो निक पॉइंट होता है वो हमेशा गाइस आपके रेजुवेनेशन से, मतलब कि रिवर रेजुवेनेशन से रिलेट करता है, नदी से इसका प्रोसेस माना जाता है। देन आता है आपका सिंक होल। तो सिंक होल के बारे में तो सोचना ही नहीं है दोस्तों। सिंक होल हमेशा आपके कास्ट रीजन को प्रेजेंट करता है। कास्ट जो एरिया होता है, जिसके बारे में मैं भी आपको पूरा डिटेल में बताने वाली हूँ। देन आता है दोस्तों आपको point bar. Point bar associate करता है आपके फ्लूवियल लैंडफॉर्म को, मतलब कि जलीय स्थलाकृतियों को। और फिर उसके बाद में आता है आपका अकॉर्डेंट समिट, जो कि प्लांटेशन को इंडिकेट करता है। बी हो जाएगा हमारा करेक्ट आंसर। यहाँ पे पूरी तरह से मैचिंग करके मैंने आपको बताई है। अब एक बार हम देख लेते हैं कि कैसे कैसे ये काम करते हैं। तो सबसे पहले बात करते हैं दोस्तों निक पॉइंट की। जैसे कि मैंने आपको बताया था कि ये रिवर से रिलेट करता है, तो यहाँ पर आ जाती है हमारी रिवर। अब देखिए, In geomorphology, a nick point or a nick point is a part of a river of a channel where there is a sharp change in channel slope. मतलब कि आपके रिवर के जो स्लोप के अंदर बिल्कुल एक खड़ा ढाल बोल दीजिए या फिर एक बहुत ही पैना ढाल बोल दीजिए, उसमें आपके क्या बनता है, निक पॉइंट बनता है। सच एज ए वाटरफॉल। अब वाटरफॉल हमारे किस तरह से होता है आप सभी जानते हैं कि एक स्लोप की तरह होता है, कुछ इस तरह से। वाटरफॉल की जो लैंडफॉर्म होती है कुछ इस तरह से। यहाँ पे आपके कौन सा कर्व बनता है, आपके कॉन्वेक्स बनता है, और यहाँ पे आपके कॉन्केव बनता है। तो यहाँ पे जो निक पॉइंट की बात आ रही है उसके लिए भी यही बोला जा रहा है कि बिल्कुल एक शार्प इसकी शेप बनती है, लाइक अ वाटरफॉल, ठीक है, और a lake. Knick point reflect different conditions and processes on the river. आ गया ना यहाँ पे आंसर। यहाँ पे करेक्ट आंसर हमारा ये देखिए, नदी पर, on a river often caused by the previous erosion due to glaciation over of a variance in lithology. ठीक है, in the circle of erosion model, nick point advance on one cycle upstream और inland replacing an order cycle. ये यहाँ पे पूरा निक पॉइंट के बारे में दिया हुआ है। मैं आपको कास्ट रीजन भी समझाऊंगी, जिसको लेना है एक बार इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए। ओके, अब हमारे नेक्स्ट नंबर पर आया था दोस्तों कास्ट रीजन। तो जैसा कि आप मेरे पीछे वाली स्क्रीन पे देख पा रहे हैं, कुछ इस तरह की टोपोग्राफी आपको वहां पे देखने को मिलेगी। कास्ट की टोपोग्राफी, इसकी स्थलाकृति कैसी होती है, मतलब कि इनका आपस के अंदर ही पानी के चलते ही इनका जुड़ाव होना शुरू हो जाता है। तो कुछ इस तरह की आपकी कास्ट टोपोग्राफी होती है। इसमें देखिए कि ये क्या होती है, कास्ट स्थलाकृति वर्णिक रूप से वर्णिक रूप से तब होती है जब कार्बोनेट चट्टान की एक परत सतह की मिट्टी के ठीक नीचे होती है, जिसके विघटन के कारण कभी-कभी अचानक चेतावनी के बिना सतह की मिट्टी में कीप बन जाते हैं। मैंने जब भी हम दोस्तों वेदरिंग पढ़ते हैं, वेदरिंग में हम तीन तरह की वेदरिंग पढ़ते हैं। पहली होती है फिजिकल, दूसरी होती है केमिकल, तीसरी होती है बायोलॉजिकल। केमिकल वेदरिंग को भी हम पांच पार्ट में डिवाइड करते हैं। पहला होता है ऑक्सीडेशन, दूसरा होता है कार्बोनेशन, तीसरा होता है आपका हाइड्रेशन, चौथा होता है डिसिलिकेशन और फिफ्थ नंबर पर होता है आपका सॉल्यूशन। तो जहां पे बात आ जाती है कार्बोनेशन की, कार्बोनेशन का प्रोसेस क्या होता है? जब भी, भी आपके एनवायरनमेंट में मौजूद, मान लीजिए कि CO2 है, वो कुछ इस तरह की चट्टान के साथ में पानी में घुल के या किसी अदर प्रोसेस से अपनी एक्टिविटी करता है तो वो उसको कार्बोनेट में कन्वर्ट कर देता है, कार्बन को कार्बोनेट में कन्वर्ट करता है। और जब मान लीजिए कि कोई पोटेशियम है या कोई कैल्शियम है, इन चीजों से उसका, उसका रिएक्शन होता है तो वहां पे बाइकार्बोनेट बनता है। ये मैंने बहुत अच्छे से एक्सप्लेन किया है हमारी प्रीवियस क्लास में, आप जाके देख सकते हैं टाइप्स ऑफ वेदरिंग में। तो यहाँ पे भी क्या हो रहा है कि कास्ट रीजन हमेशा जो बनेगा दोस्तों वो आपके केमिकल वेदरिंग से बनेगा। केमिकल वेदरिंग के भी आपके जो सेकंड नंबर का पॉइंट आता है, मतलब कि कार्बोनेशन, कार्बनीकरण, उसकी वजह से ये बनेगा। तो कास्ट रीजन आपको क्लियर हो गया कि वो किससे बनता है। देन हमारे नेक्स्ट नंबर पर आती है दोस्तों आपके जो निक पॉइंट की मैं यहाँ बात कर रही थी, पॉइंट बार की जो हम बात कर रहे थे, तो ये देखिए दोस्तों इस जगह पर आपको पॉइंट बार नजर आ जाएगा। यहाँ पे देखिए सबसे पहले आपकी रिवर है, रिवर का फ्लो बिल्कुल बरकरार है, लेकिन आप देखेंगे कि यहाँ पे क्या बन चुका है, मियांडर बन चुका है, मतलब कि विसर्प का निर्माण यहाँ पे हो चुका है। मियांडर क्या होता है दोस्तों? मियांडर रिवर की एक मिक्स लैंडफॉर्म होती है जिसमें इरोजनल और डिपोजिशनल दोनों ही तरह के कंपोनेंट को, दोनों ही तरह की लैंडफॉर्म को शामिल किया जाता है। तो यहाँ पे मियांडर जैसे बना तो ये तो बन रहा है आपके meander, but in a situation यहाँ पे ब्लॉक्स बन जाते हैं और इस वजह से नदी का ये जो पार्ट था वो उससे सेपरेट हो जाता है और इससे वहां पर आपके ऑक्सबो लेक बनती है, मतलब गोखुर झील बन जाती है। लेकिन थोड़ा सा आगे चलिए तो यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे कि कहीं ना कहीं कटाव इस जगह पर भी हुआ है और यहाँ पे पानी का रीच नहीं है, तो इस वजह से इस जगह को हम किस नाम से पुकारेंगे, पॉइंट बार के नाम से पुकारेंगे। और पॉइंट बार आपके कौन से लैंडफॉर्म बना रही है, फ्लूवियल, मतलब कि जलीय। क्लियर यहां तक का सभी को कैसे बन रही है? तो ये होती है दोस्तों हमारे पहले ही क्वेश्चन की आपके तीन कॉन्सेप्ट्स आर क्लियर हो गए होंगे। निक पॉइंट क्या होता है, कास्ट रीजन क्या होते हैं और आपके जो पॉइंट बार होता है वो कब बनता है। तो ये देख लीजिए, जब भी आपके इनसाइड में, मतलब कि ऑक्सबो लेक आपके मियांडर्स के साइड में जब डिपॉजिट्स होने लग जाएं कुछ इस तरह से, जैसे यहाँ पे बन रहे हैं, एक यहाँ पे बन रहा है, एक यहाँ पे बन रहा है, तो ये सब क्या कहलाएंगे आपके पॉइंट बार कहलाएंगे। एग्जाम में पूछा जा सकता है, लैंडफॉर्म से रिलेटेड सवाल है, बहुत ही इजी और बहुत ही सही आपको समझ में आ गया होगा। चलिए तो अब हम चलते हैं दोस्तों हमारी जो इसके बारे में ये था कि एक बहती धारा के आंतरिक किनारे के साथ रेत और बजरी का एक छोटा घुमावदार रिट्स, मतलब कि कटक, और पट्टियाँ धारा द्वारा जमा तलछट के धीमे संचय के माध्यम से बनती है जब इसका वेग आंतरिक बैंक के साथ में गिरता है। स्क्रीनशॉट जो भी लेना चाहते हैं स्क्रीनशॉट ले लीजिए, बहुत अच्छा सवाल है, इंपॉर्टेंट है। आपको यहाँ पे ये नहीं देखना है कि ये सिर्फ एक सवाल में इतना टाइम लिया है, आपको देखना है कि आपके तीन चार कॉन्सेप्ट्स यहाँ पे अच्छे से क्लियर हुए हैं। चलिए, तो यहाँ तक का तो सबको समझ में आ गया होगा। अब चलते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन पे, लेकिन उसके पहले फिर से कहूंगी क्लास को शेयर करते रहिए, शेयरिंग नहीं रुकनी चाहिए। ओके, देखिए, कंसिडर द फॉलोइंग स्टेटमेंट। दो स्टेटमेंट है आपके सामने, पहले तो उनको कंसिडर करें और बताएं कि इनमें से कौन सा स्टेटमेंट आपको करेक्ट लग रहा है। ये है गाइज आपके साइक्लोन के रिगार्डिंग दो स्टेटमेंट है, आपको आराम से टाइम दिया जा रहा है, जल्दी से देखिए और इसका आंसर कीजिए। ओके, तो सभी ने सवाल तो इजीली पढ़ लिया होगा। देखिए दोस्तों, यहाँ पे हमारा करेक्ट आंसर दोनों ही माने जाएंगे। C is the right answer, both are correct. क्यों है करेक्ट? पहला सवाल यहाँ पे क्या था? Tropical cyclone occur only in a oceanic area where the sea temperature exceed 33 degree Celsius. अब यहाँ पे बात ही हमें यहाँ पे देख रही है कि ट्रॉपिकल साइक्लोन। अब आपको अगर बोला जाए कि डिवाइड साइक्लोन, तो जो साइक्लोन को हम डिवाइड करते हैं दो पार्ट्स में डिवाइड कर देते हैं। पहला आता है दोस्तों ट्रॉपिकल और दूसरा आता है टेम्परेट, मतलब कि उष्णकटिबंधीय और शीतोष्णकटिबंधीय। उष्णकटिबंधीय चक्रवात कहां से कहां आएगा? आपके 8 डिग्री टू 20 डिग्री लैटिट्यूड्स के बीच में आएगा ये, और ये आपके 35 टू 65 डिग्री लैटिट्यूड्स के बीच में आएगा। तो जो आपके साइक्लोन 8 टू 20 डिग्री लैटिट्यूड के बीच में आ रहा है, तो आप अपने अर्थ पे एक बार गोला को एक जर्नी करके देखिए कि इक्वेटर से 30 डिग्री ऊपर और 30 डिग्री नीचे का एरिया ट्रॉपिकल माना जाता है। ट्रॉपिकल इसलिए माना जाता है क्योंकि अगर हमारे सन का इंसुलेशन चाहे, चाहे, चाहे आपके ट्रॉपिक ऑफ कैंसर पे गिरे, चाहे ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉन पे गिरे, इक्वेटर का एरिया वो जरूर कवर करता है। और इसीलिए इक्वेटर पे ज़्यादा इंसुलेशन मिलने की वजह से वहाँ का टेम्परेचर ज़्यादा होता है, और टेम्परेचर को जो एक क्राइटेरिया उसका डिसाइड किया गया है वो 33 डिग्री सेल्सियस डिसाइड किया गया है।
तो पहला स्टेटमेंट तो पूरी तरह से सही है। दूसरा स्टेटमेंट ये है कि in order to achieve the rotational component the tropical cyclone must be spread and at at least five degree north और five degree south of the equator. मतलब कि जब उसको प्रॉपर रोटेशनल एरिया कवर करना है तो उसके लिए क्या करना पड़ेगा, उसको इक्वेटर से पाँच डिग्री ऊपर और इक्वेटर से पाँच डिग्री नीचे का एरिया कवर करना पड़ेगा। क्यों करना पड़ेगा? क्योंकि गाइस यहाँ पे जो इसका रोटेशनल कंपोनेंट है इसके पीछे जिम्मेदार होता है आपका कोरियालिस फोर्स, जिसको हम बोलते हैं ना कोरियालिस बल। कोरियालिस बल जिम्मेदार होता है और इक्वेटर के पास में कोरियालिस बल काम नहीं करता है, इसीलिए कम से कम थोड़ा दूर। तभी मैंने यहाँ पे लिखा कि tropical cyclone 8 degree to 20 degree Celsius के बीच में मिलते हैं। प्रॉपर इक्वेटर पे, मतलब कि जीरो डिग्री पे कभी भी ना तो कोरियालिस फोर्स काम करता है, ना ही कभी साइक्लोन आते हैं। ट्रॉपिकल साइक्लोन जीरो डिग्री पे कभी नहीं आएगा, वो आएगा आपके पांच डिग्री नॉर्थ और पांच डिग्री साउथ के बाद में। ठीक है, यहां तक का क्लियर हो गया। तो दोनों ही स्टेटमेंट हमारे करेक्ट हैं, सी इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर यहाँ पे माना जाएगा। ओके ओके, नेक्स्ट देखिए। अब देखिए जैसे कि आप इस मैप के थ्रू यहाँ पे समझ सकते हैं, आपके जितने तरह के जो बड़े-बड़े साइक्लोन आए हैं, यहाँ पे आता है दोस्तों आपके अटलांटिक, एक मिनट, ओके, यहाँ पे आता है दोस्तों आपके अटलांटिक। तो अटलांटिक ओशन के अंदर जो साइक्लोन होते हैं उनको हरिकेन के नाम से जाना जाता है। ठीक है, आपके इंडियन ओशन में अगर आएगा तो वो साइक्लोन की कैटेगरी में कहलाएगा, और अगर वो आपके पैसिफिक ओशन में आता है तो वहां पे वो टाइफून और टॉर्नेडो। और इसी के साथ साथ अगर मैं ऑस्ट्रेलिया की बात करूं तो दोस्तों वहां पर ये आपके विली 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 के नाम से जाना जाएगा। तो इसका मतलब अलग-अलग जगह अलग-अलग नाम से पहुंचा पुकारा जाता है। ये सारे आपके किसके एग्जाम्पल हैं? ट्रॉपिकल के एग्जाम्पल हैं। चाहे आप हरिकेन को ले लीजिए, क्योंकि ये कहाँ आ रहा है आपके, यहाँ पे आता है आपका कैरेबियन सी। कैरेबियन सी से आपका हरिकेन निकलना शुरू होता है, बिल्कुल मिड लैटिट्यूड्स पे आ रहा है। टेम्परेट साइक्लोन किस जगह बनेगा? थोड़ा सा ऊपर, मतलब कि यहाँ पे चलना पड़ेगा, बिलो थर्टी, ऊपर thirty five to sixty five के बीच में चलना पड़ेगा, तब हमें टेम्परेट साइक्लोन मिलेगा, मतलब कि शीतोष्ण कटिबंधीय चक्रवात मिलेगा। टेम्परेट साइक्लोन और ट्रॉपिकल साइक्लोन के बीच के क्या डिफरेंसेस होते हैं, ये सारे मैंने अभी रिसेंटली प्लस क्लास में पढ़ाए हैं, बहुत अच्छे से एक्सप्लेन किया है साइक्लोन और एंटी साइक्लोन को। पोलर फ्रंट थ्योरी क्या है, बर्गनीस ने क्या थ्योरी दी थी, क्या उनके सिद्धांत थे, क्या उनकी आलोचनाएं थी, ये सभी मैंने बताया है। तो अगर आप देखना चाहते हैं दोस्तों, इतना कुछ डिटेल में अगर पढ़ना चाहते हैं तो बात वही है, Unacademy प्लस को आप सब्सक्राइब कर सकते हैं और सब्सक्राइब करते वक्त रेफरल कोड यूज कर सकते हैं दोस्तों ugc ten, जो कि आपको यहाँ पे स्क्रीन पे नजर आ रहा होगा, फॉर टेन परसेंट इंस्टेंट डिस्काउंट, क्योंकि एक तारीख से फीस बढ़ जाएगी आपकी पंद्रह परसेंट, तो उसमें नुकसान है तो आपका है।
ओके, तो थर्ड नंबर का सवाल हमारा, in which one of the following region is the maximum amount of world phosphate, phosphorate produced? हमारे किस क्षेत्र में विश्व में फास्फेट की अधिकतम मात्रा का उत्पादन किया जाता है? Northern America, northern Europe, North America, northern Africa, sorry northern Europe, North America या फिर नॉर्थन ऑस्ट्रेलिया। बात हो रही है यहाँ पे गाइस आपके maximum amount of world phosphate. ये सवाल मैंने पहले भी एक बार मैं आपसे पूछ चुकी हूँ, तो जिसको, आ, लगता है कि हमें आता है तो फटाफट से इसका आंसर कर दीजिए। देखिए इतना नहीं सोचना है गाइस, यहाँ पे हमारा करेक्ट आंसर कहलाएगा नॉर्थ अमेरिका, मतलब कि आपका उत्तरी अमेरिका, ये रीजन नॉर्थ अमेरिका में आपके ये किया जाता है। तो एक बार हम इसका इंडेक्स बना के देख लें कि कितना कितना परसेंट पे कितना कितना इसका लिया जाता है। तो सबसे पहले देखिए यहाँ पे गाइस आपके world phosphate rock reserve by country option की अगर मैं बात करूं तो सबसे पहले तो गाइस यहाँ पर आपके सहारा आता है ऑल ओवर वर्ल्ड में, ठीक है। बट यहाँ पे हमारे सामने ऑप्शन क्या था, साउथ अफ्रीका ऑप्शन में था। यहाँ पे आ रहा है आपका मोरक्को एंड वेस्टर्न सहारा, मतलब कि पश्चिमी सहारा। सेकंड नंबर पर आता है चाइना, ऑप्शन में नहीं था, ठीक है। इसके बाद में गाइस आपके अगर मैं बात करती हूँ फिर आती है आपके साउथ अफ्रीका, ऑप्शन में हमारे नॉर्थन अफ्रीका था, सॉरी नॉर्थन अफ्रीका हमारे ऑप्शन में था, देन जॉर्डन, उसके बाद में आता है आपका यूनाइटेड स्टेट्स। तो सबसे पहले हम चार को क्रॉस कर चुके हैं क्योंकि चारों ही हमारे ऑप्शन में नहीं थे। जैसा कि आप यहाँ पे देख सकते हैं northern Africa, northern Europe, North America and North Australia. और जबकि अगर बात की जाए इनकी तो सबसे पहला आ रहा है आपके western Sahara, then China, then South Africa. Option was northern Africa, Jordan, फिर आता है फिफ्थ नंबर पे यूनाइटेड स्टेट, मतलब कि इनका जो प्रोडक्शन किया जाता है वो, अ, अ, दोस्तों वो किया जाता है लगभग लगभग आपके 1200 मीट्रिक टन के अराउंड। यहाँ पे देख लीजिए लगभग लगभग 1200 मीट्रिक टन के अराउंड इनका प्रोडक्शन यहाँ पे किया जाता है। टोटल कितना होता है, 16,000 मिलियन टन का प्रोडक्शन होता है, जिसमें से अमेरिका का रोल होता है 12,000। फर्स्ट नंबर पर आता है वेस्टर्न सहारा। क्लियर सभी को यहाँ पे, ये हो गया आपका पॉइंट क्लियर यहाँ पे। चलिए अब हम बात कर लेते हैं। सबसे पहले मैं चाहूंगी कि एक बार आप इसका स्क्रीनशॉट जरूर लें ताकि आपको इसके बारे में आइडिया रहे कि कौन है नंबर वन पे। ओके, चलिए नेक्स्ट देखिए, match the four type of soil area marked as 1, 2, 3 and 4 in the given map with the following soil types: red sandy soil, mixed red and black soil, red loamy soil या रेड एंड येलो सॉइल। आपको यहाँ पे ये जो मैप यहाँ पे नजर आ रहा है, आ, उम्मीद करती हूँ सबको क्लियरली विजिबल होगा। 1, 2, 3, 4, देन 1, 2, 3 एंड 4। तो आपको बताना है कि एक नंबर पे कौन सी मिट्टी आनी चाहिए थी इंडिया के रीजन को इमेजिन करते हुए, और दूसरे पे कौन सी आनी चाहिए थी, इस हिसाब से आपको इसका आंसर करके बताना है। देखिए सभी लोगों ने अपने अपने घरों में अपने अपने कमरों में बैठ के इसका आंसर तो ढूंढ लिया होगा कि कौन सा इसका करेक्ट आंसर आना चाहिए था। जी हाँ दोस्तों, यहाँ पे इसका राइट आंसर मैं बताने जा रही हूँ आपको। इसका करेक्ट आंसर इस कोड के according C is the right answer. कहने का मतलब यह है कि आपकी जो रेड सैंडी सॉइल है उसका एरिया है ये वाला, ठीक है। देन आपके आती है mix red and black soil, जो कि आपके इस एरिया में देखने को मिलती है, ये रीजन में वो डेवलप होती है। देन आपके आती है दोस्तों रेड लोमी सॉइल, वो मिलती है गाइज आपको यहाँ पे कुछ राजस्थान के बेल्ट में, कुछ कुछ आपको झारखंड के बेल्ट में। देन आपके आती है रेड एंड येलो सॉइल, हालाँकि चारों के कैरेक्टरिस्टिक कहीं ना कहीं तक सेम है बट रीजन बिल्कुल डिफरेंट हो जाते हैं। वो आपको मिलेगी गाइस आपके कोस्टल एरिया में गुजरात और महाराष्ट्र के। तो ये है आपका सही option, C is the right answer. C वाले कर लेंगे प्लस टू, सी इसका बिल्कुल सही जवाब है। ओके नेक्स्ट देखिए, अब देखिए यहाँ पे जैसे कि मैप पे मैंने आपको बताया था कि कौन-कौन सी सॉइल कहाँ देखने को मिलती है, तो यहाँ पे आपके आ गई थी रेड, ये जो बेल्ट था यहाँ पे आपके आ गई थी एंड नंबर पे आपके red and yellow soil, fourth, red and yellow soil fourth number पर आ गई थी, ठीक है। ये देखिए यहाँ पे आ गई थी रेड एंड येलो सॉइल, इस जगह पर आ गई थी आपके मिक्स सॉइल, लोमी सॉइल। ये सारी सॉइल आपके इंडिया के अंदर अलग-अलग रीजन में पाई जाती है। ये बहुत ही माइनर सा इनका, अ, क्लासिफिकेशन किया गया है, बहुत ही माइनर क्लासिफिकेशन है। अब देखिए फिर से दो स्टेटमेंट है, तीन स्टेटमेंट है, उनको कंसिडर करना है और आपको बताना है कि कौन से स्टेटमेंट करेक्ट है। पहला ये है the Varkal circulation weakens during El Nino event. El Nino event often result in flooding in California and during El Nino years there are a fever, there are a fever hurricane in the Atlantic. जल्दी से बताएँ क्या होगा इसका करेक्ट आंसर।
देखिए आप लोगों का ही यहाँ पे फेवरेट आंसर है जो अक्सर आपको फेवरेट लगता है, इसका मतलब ये है डी, मतलब कि all of above. First second and third तीनों ही स्टेटमेंट करेक्ट हैं। कैसे हैं? The Walker circulation weaker during El Nino event. Walker circulation क्या होता है आपका? पहली बात तो कोई एक वॉर्कल सर थे जिन्होंने सबसे पहले इसके बारे में बताया था, उसको वॉर्कल सर्कुलेशन बोलता है। जब भी अल नीनो का मौसम आता है, मतलब कि जब भी टेम्परेचर गर्म हो जाता है, तब आपका वॉर्कल सर्कुलेशन वीक पड़ जाता है। दूसरा ये El Nino event often result in flooding in California. El Nino के जो इवेंट होते हैं वो कैलिफोर्निया के आसपास तो क्या करते हैं, बाढ़ को ले आते हैं। क्यों? क्योंकि अल नीनो की घटना कहाँ हो रही है? पैसिफिक ओशन में हो रही है। पैसिफिक ओशन के भी कौन से पार्ट में? आपके साउथर्न पैसिफिक ओशन में, मतलब कि कहीं कहीं पेरू के तट के पास में अल नीनो की घटना हो रही है। तो उसी के बिल्कुल पैरेलल आपके जो कैलिफोर्निया आता है, जो कि एक कोस्टल रीजन में माना जाता है, वहां पे बाढ़ आ जाती है। और अगर मैं इंडिया के कॉन्टेक्स्ट में बात करूं तो गाइस इंडिया के अंदर बाढ़ की जगह यहाँ पे क्या पड़ता है, आपके सूखा पड़ जाता है अल नीनो के दौरान। और अगर मैं इमेजिन करूं ला नीना की सिचुएशन, तो ला नीना की सिचुएशन में इंडिया में बाढ़ आ जाती है। रीजन क्या है? वहां पे चलने वाली ट्रेड विंड्स। ट्रेड विंड्स का direction during El Nino season India की तरफ या हिंद महासागर की तरफ नहीं मुड़ पाता है, जिस वजह से वहां पे बारिश नहीं हो पाती है। और तीसरा सवाल ये कि during El Nino years there are a favour hurricane in the Atlantic, ये भी बिल्कुल सही है। अगर हरिकेन, अगर अल नीनो के दौरान बाढ़ आ रही है, तो अगर अल नीनो ईयर्स आ रहे हैं तो there are a favour hurricane, ये भी बिल्कुल सही है। तीनों ही स्टेटमेंट यहाँ पे करेक्ट है। That is why D is the right answer. जिन्होंने किया है डी कर ले प्लस टू, डी बिल्कुल इसका सही जवाब माना जाएगा। चलिए तो नेक्स्ट देखते हैं हमारा, यहाँ पे देखिए आपका वॉर्कल सर्कुलेशन क्या होता है, आपको क्लियरली विजिबल होगा। पूरी तरह से यहाँ पे कोल्ड डेप्थ वाटर है, ठीक है। सिचुएशन कौन सी बन रही है? अल नीनो की सिचुएशन बन रही है। मतलब ये कि कहीं ना कहीं 10 डिग्री सेल्सियस तक का टेम्परेचर इंक्रीज हो चुका है। हवा आई, उठी, ह्यूमिड हुई, ह्यूमिड हुई के बाद में फिर से वो क्या हो जाती है, गर्मी की वजह से ड्राई, ड्राई के बाद में सर्कुलेशन वहां पे चलना शुरू हो जाता है। और इसका असर गाइस आप लोगों के आ, आ, क्योंकि यहाँ पे ये आ, साउथ अमेरिका में हो रही है ये घटना, तो इसका असर आपके ऑस्ट्रेलिया, इंडोनेशिया और इंडिया पर भी पड़ता है। किसके रूप में? आपके साउथर्न ऑसिलेशन के रूप में, मतलब कि दक्षिणी दोलन का नाम आपने सुना होगा। दक्षिणी दोलन की वजह से पहले guys before 1940s to 1950 El Nino को और आपके साउथर्न ऑसिलेशन को दोनों को ही बिल्कुल अलग-अलग फिनोमेन के रूप में देखा जाता था। लेकिन उसके बाद में कुछ विद्वान ऐसे आते हैं जिन्होंने बताया कि इन दोनों के बीच में एक स्ट्रॉन्ग इंटर रिलेशन है, और उसके बाद में इन दोनों को साथ में पढ़ाई इनकी की जाने लगी, जो कि कॉमनली कहलाए गाइज आपके ई एन एस ओ इवेंट, मतलब कि El Nino and southern oscillation. After 1960s के बाद में इनको साथ में बोला गया। इसके पहले ये बिल्कुल अलग और सेपरेटली इनकी भाषा का या इनके जो चैप्टर होते थे उनकी पढ़ाई की जाती थी।
चलिए तो अब हम इसी बात पे नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। उम्मीद करती हूँ आप सभी को यहाँ पे समझ में आ गया होगा क्लियरली, किसी को कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। सबसे पहले देख लीजिए, यहाँ पे मैंने वार्कल सर्कुलेशन के बारे में भी आप लोगों के लिए मैं लेकर आई हूँ, किसी को समझ में नहीं आया है तो आप इसको पढ़ सकते हैं। Walker circulation is also called Walker cell. In fact, the Walker transmission, name of air circulation in GT, it was named after Walker who discovered it. मैंने बताया था कि वाल्कर नाम के विद्वान थे जिन्होंने इसको डिस्कवर्ड किया था। In this region, different from the headless cell moving, moving between different latitudes, the Walker cell follows particular latitudes near the equator. आपके भूमध्य रेखा के करीब ये अपने क्या करती हैं, अपने जो सेल्स होती हैं उनको डेवलप करती हैं। चलिए next, consider the following statement. बहुत कंसिडर करवा रहे हैं, मुझे लगता है एग्जाम में शायद इससे रिलेटेड बहुत अच्छे सवाल आने वाले हैं। हर स्टेटमेंट को कंसिडर करने की बात कर रहे हैं, कंसिडर कर लीजिए। Mid Atlantic ridge surface above the sea level in island Iceland, the Saint Andreas fault is a transform fault. Which of the statement given below is are correct? कौन सा स्टेटमेंट आपको लगता है कि ये सही होना चाहिए? यहाँ पे भी इतना सोचने की कोई जरूरत नहीं है, यहाँ पे असर्शन रीजन नहीं है। अगर असर्शन रीजन होता तो ये दोनों स्टेटमेंट सही होते, बट एक्सप्लेनेशन नहीं होते। यहाँ पे सिर्फ इतना पूछा गया है कि आपको बताना है कि आपको कौन सा स्टेटमेंट इनमें से सही लग रहा है। तो देखिए दोस्तों, मेरे हिसाब से तो ये दोनों ही सही जाने चाहिए, बोथ, क्योंकि बात ये रही कि मिड अटलांटिक रिट्स कहाँ से कहाँ जाती है। यहाँ पर आ जाता है आपके अमेरिका, ये आ गया आपके अटलांटिक ओशियन, ठीक है। अब अटलांटिक ओशियन को अगर दो पार्ट्स में बांटूँगी तो ये होगा नॉर्थ अटलांटिक, ये कहलाएगा साउथ अटलांटिक। क्लियर है, नॉर्थ अटलांटिक और साउथ अटलांटिक यहाँ पे हो गया। अब पूछिए, यहाँ पे बोला गया है कि आपके mid Atlantic ridge surface above the sea level in island, Iceland के ऊपर, आइसलैंड के पास में इसका सरफेस पार्ट होता है, तो ये स्टेटमेंट पूरी तरह से करेक्ट है। दूसरा स्टेटमेंट हमारे सामने ये वो रखा गया है, दूसरा स्टेटमेंट ये बोला गया है कि Saint Andreas fault is a transforming fault. Saint Andreas एक तरह का ट्रांसफॉर्मिंग फॉल्ट है, तो इसमें बिल्कुल सही है, क्योंकि प्लेट टेक्टोनिक में हम तीन तरह के फॉल्ट पढ़ते हैं गाइस। पहला आ जाता है आपका कन्वर्जेंट, सेकंड नंबर पर आ जाता है डाइवर्जेंट, एंड थर्ड नंबर पर आता है आपके ट्रांसफॉर्मिंग।
तो कन्वर्जेंट में क्या होती है, बाउंड्री एक दूसरे के, एक दूसरे से, एक दूसरे के पास आती है, मतलब कि टकराती है। डाइवर्जेंट में एक दूसरे से दूर जाती है। ट्रांसफॉर्मिंग में ना दूर जाती है ना पास आती है, बस एक दूसरे से ऑपोजिट डायरेक्शन में अपनी गतिविधि करना शुरू करती है। और जब दो तरह की प्लेट एक दूसरे से बिल्कुल ऑपोजिट डायरेक्शन में मूवमेंट करती है तो उनके बीच में यहाँ पे फॉल्ट हो जाता है, जिसको क्या बोला जाता है, आपके फॉल्टिंग बोल दीजिए चाहे भ्रंश बोल दीजिए। और सेंट एंड्रियास का फॉल्ट तो बहुत ही फेमस फॉल्ट है गाइस, इससे लगभग लगभग आपके 800 किलोमीटर का फॉल्ट यहाँ पे डेवलप हो गया था। कैलिफोर्निया के अंदर आता है ये यूएसए में। तो दोनों स्टेटमेंट करेक्ट है। ये आपके प्रीवियस ईयर सवाल भी था, एक बार पूछा भी गया था कि सेंट एंड्रियास का फॉल्ट किस टाइप का फॉल्ट है, तो ये टोटली ट्रांसफॉर्मिंग फॉल्ट है, मतलब कि ना प्लेटें दूर गई ना प्लेटें पास आई, क्योंकि ये आपके कहाँ पे हुआ था दोस्तों। अब इसमें यहाँ पर हमको थोड़ा सा दिमाग लगाने की जरूरत है। बोला गया है सेंट एंड्रियास फॉल्ट कहाँ हो रहा है, नॉर्थ अमेरिका में हो रहा है। नॉर्थ अमेरिकन प्लेट हुई और दूसरी प्लेट कौन सी हो जाएगी यहाँ पे आपकी, पैसिफिक ओशियन की कौन सी प्लेट आएगी इस जगह पे, जुआन डी फूका प्लेट। तो जुआन डी फूका प्लेट और और आपके नॉर्थन अमेरिका की प्लेट ना पास आई ना दूर गई, बस कहीं ना कहीं थोड़ा सा इन्होंने मूवमेंट कर दिया, जिस वजह से यहाँ पे फॉल्ट का निर्माण हो गया। ओके, हम्म, कहाँ गया, अच्छा देखिए अब हम चलते हैं हमारे नेक्स्ट पे। ये देखिए दोस्तों यहाँ पर आता है आपके, पहले ही बात तो आपके जो मिड अटलांटिक रिट्स की मैंने बात बताई थी, ये देखिए ये आता है आपके साउथ अमेरिका, ये आता है आपके अफ्रीका, ऊपर नॉर्थ अमेरिका, और ये जो आपको पूरा नजर आ रहा है यहाँ पे, ये एज इट इज क्या कहलाएगा, मिड अटलांटिक रिट्स कहलाएगा। अब एक सवाल और है यहाँ पे, मिड अटलांटिक रिट्स किस वजह से बन रही है आपके, sea floor spreading theory. Harry Hess sir ने जब सी फ्लोर स्प्रेडिंग थ्योरी दी थी तो उन्होंने ये बताया था कि जब भी दो प्लेट एक दूसरे से ऑपोजिट डायरेक्शन में मूवमेंट करेगी तो नीचे से मैग्मा चैम्बर से मैग्मा बाहर आएगा, ऊपर आके जम जाएगा, और जमने से क्या बनेगा, वहां पे आपके एक फ्लोर बन जाएगा, जिसको उन्होंने क्या नाम दिया था, सी फ्लोर का नाम दिया था। तो अब एक सवाल इसी से रिलेट करता हुआ आपकी पिछले एग्जाम में पूछा गया था कि इनमें से कौन सा जो ओशियन है वो स्प्रेड कर रहा है। ऑप्शन थे अटलांटिक, इंडियन, आर्कटिक एंड, अ, आपके पैसिफिक ओशियन। तो इसका जवाब क्या हो जाएगा हमारा, अटलांटिक ओशन हो जाएगा। क्यों हो जाएगा? क्योंकि मिड अटलांटिक रिट्स में दो प्लेटें ऑपोजिट डायरेक्शन में जा रही है, इसका मतलब वो दोनों एक दूसरे से खुल रही है, स्पेस को अपने बढ़ा रही है। तो जैसे जैसे स्पेस को बढ़ाती जाएगी ये बढ़ता जाएगा, और क्योंकि दो प्लेटें एक दूसरे से दूर जा रही है तो ये दो जगह भी एक दूसरे से दूर जाएगी। पृथ्वी गोल है तो कहीं ना कहीं दूसरी जगह पर टकराएंगी भी, इस वजह से पैसिफिक ओशन क्या हो रहा है, श्रिंक हो रहा है, और अटलांटिक ओशन बढ़ रहा है।
ये आपको हो गया यहाँ पर क्लियर। अब हम देख लेते हैं एक बार आपका सेंट एंड्रियास का फॉल्ट। यहाँ पे देखिए दोस्तों, सेंट एंड्रियास फॉल्ट कहाँ से शुरू हुआ था? आपके आ, आपके इक्यूरे से ये शुरू होता है, 800 किलोमीटर की लाइन कराते हुए ब्रावली तक ये जाता है, ठीक है। ये आपको देख पा रहे होंगे, ये जो रेड स्पॉट में आपको नजर आ रहा है, रेड लाइन, ये आपके कौन सा है? सेंट एंड्रियास का फॉल्ट है। कोस्टल रीजन के अंदर ये बना था आपके कैलिफोर्निया के अंदर, ओके। इसकी लंबाई मैं आपको बता दूं 800। चलिए, तो ये भी आप सभी को क्लियर हो गया। यहाँ पे दोनों ही चीजें समझ में आ गई होगी। स्क्रीनशॉट लेना चाहे ले सकते हैं। ओके, नेक्स्ट देखिए, Which one of the following sequence of ocean trenches is correctly correct in term of the ascending order of their depth? मतलब कि उनकी गहराई के हिसाब से असेंडिंग ऑर्डर, मतलब कि छोटे से बड़े की तरफ, मतलब कि कम से ज्यादा की तरफ कौन सा आपको बिल्कुल सही लग रहा है यहाँ पे? आरोही क्रम में, बढ़ते क्रम में बताना है आपको। चार ट्रेचेस के नाम है आपके सामने, जल्दी से इसका आंसर करके मुझे बताएं। देखिए आपको पहली बात तो आपको सबसे पहले पता होना चाहिए कि सबसे ज्यादा किसकी है। सबसे ज्यादा हम मैरियाना ट्रेंच की मानते हैं eleven thousand zero thirty three percent, thirty three metre, okay. इसके बाद में सबसे कम की अगर मैं बात करूं दोस्तों, तो यहाँ पर आपको ये ए ऑप्शन और बी ऑप्शन को, सी ऑप्शन को दिमाग में रखना है, बी को और इसको हटा देना है, क्योंकि सबसे पहले हमसे पूछा गया है सबसे कम बताइए, तो सबसे कम आती है गाइस आपके एलेउटियन ट्रेंच की। इसकी ऑन एन एवरेज डेप्थ है गाइस आपके 5500 समथिंग, 5500 मीटर समथिंग इसकी डेप्थ है। फिर आपके आती है मिंडानाओ और देन आते आता है आपका, आपका हर्बिडिस। तो अब सेकंड नंबर पे आपके आता है दोस्तों हर्बिडिस, जिसकी आती है एवरेज आपके आठ हजार, 8000 मीटर की गहराई। और ट्रेच अगर मैं मिंडानाओ की बात करूं तो ये आपके कम से कम 10,050 मीटर गहरा है। तो नंबर वन पे तो आता है आपके ये, ठीक है, number two, sorry number one पे है ये, नंबर टू पे आता है आपका हर्बिडेट्स एंड सेकंड थर्ड नंबर पर आता है आपका मिंडानाओ। आपके अलेउतेयन 5000, हर्बिडिस 8000 और मिंडानाओ आपके 10,000। तो इस हिसाब से ये इसका असेंडिंग ऑर्डर कहलाएगा, मतलब कि छोट घटते से बढ़ते की तरफ, कम से ज्यादा की तरफ। क्लियर आपको? ये देखिए यहाँ पर आ जाते हैं आपके सारे ट्रेचेस यहाँ पे। तो सबसे पहले अगर मैं बात करूं आपके अलेउटियन ट्रेच की, तो देखिए वो यहाँ पे आता है आपका पूरी तरह से, ये है आपका प्रशांत महासागर, प्रशांत महासागर में अलेउटियन ट्रेच कितनी बताई थी इसकी? 5500 मीटर समथिंग इसकी गहराई बताई थी, ठीक है। सेकंड नंबर पे हमको कौन सा देखने को मिला था आपका? हर्बिडियस, इसकी कितनी बताई थी? 8000। कहाँ पे आ रहा है ये आपके? मिड, मिड पैसिफिक ओशन के करीब आ रहा है ये। ओके, ये हो जाएँगे दोस्तों आपके पूरी तरह से यहाँ के प्र-, आपके ट्रेचेस, जिसके अंदर पूरा इनका डिटेल दिया गया है। तीनों ही आपके पैसिफिक ओशन के ट्रेचेस थे। चलिए, उम्मीद करती हूँ दोस्तों क्लास अच्छी लग रही होगी। और भी कुछ नहीं कर सकते हो तो कम से कम क्लास को शेयर तो कर दो। जितने लोग हैं आपके सर्कल में एक बार फिर से शेयरिंग का एक राउंड लगा दो, क्योंकि क्लास अभी थोड़ी सी लंबी और चलने वाली है, काफी मजा आने वाला है। नेक्स्ट देखिए, बताइए, फिर से कंसिडर करने को बोल रहा है, neap tide occur when the moon, earth and sun are collinear. When an intense storm pass there the near storm during a spring tide, the waves at the high tide may cause tide waves. Which of the statement given above is are the correct? First, second, the both and neither one not two. कौन सा स्टेटमेंट आपको लगता है कि हाँ ये स्टेटमेंट हो जाना चाहिए सही? बहुत इजी है दोस्तों, बहुत इजी है। चलिए सबसे पहले तो देखते हैं, देखिए आपको नीप टाइड के बारे में पता होना चाहिए। जहाँ आपने सवाल को पढ़ा, पढ़ते ही गलती को कैप्चर करिए, मतलब सवाल को पढ़िए गलती पकड़ने के लिए। बोल रहे हैं यहाँ पे कि neap tide occur when the moon, earth and sun are collinear, मतलब कि वो एक सीधी रेखा में होते हैं, जबकि ऐसा नहीं होता है। Neap tide occur when the moon, earth are at right angle of the sun. जब वो सन के राइट एंगल में होते हैं तब आपके नीप टाइड बनता है। ये चीज को याद रख लीजिए, ठीक है। नीप टाइड कब बनेगा? मतलब कि कुछ इस तरह का एंगल बनेगा, राइट एंगल पे बनता है वो, ना कि कोलाइनर होता है। कोलाइनर बनने से तो आपके स्प्रिंग टाइड का निर्माण हो जाता है। स्प्रिंग टाइड आपको वहाँ पे देखने को मिलेगा जब वो कोलाइनर बनेगा। पूरी तरह से यहाँ पे यही बात आ रही है। तो पहला स्टेटमेंट तो गलत है, तो इसीलिए जिन जिन स्टेटमेंट में ए आ रहा है वो गलत। अब देखिए, जब एक तीव्र तूफान एक वसंत ज्वार के दौरान किनारे के पास से गुजरता है तो उच्च ज्वार की लहरें ज्वार की लहरें पैदा कर देती है। ऑब्वियसली जब एक बहुत बड़ा तूफान आएगा तो जो आपके बसंत ज्वार होता है, मतलब कि जो स्प्रिंग टाइड होता है, बसंत ज्वार इसमें गलत लिखा है, स्प्रिंग टाइड जो होता है वो एक साथ बहुत बड़ी मात्रा में फ्लो के साथ में ऊपर उठता है, आपके टाइड आता है। बट पहली कंडीशन में नीप टाइड में कोलाइनर नहीं होते हैं, राइट एंगल पे होते हैं। स्प्रिंग टाइड के अंदर earth, moon and sun are in collinear. Okay, तो हमारे यहाँ पे सिर्फ और सिर्फ दूसरे स्टेटमेंट करेक्ट है, that is why B is the right answer, और बी वाले करेंगे प्लस टू, बी हो जाएगा इसका करेक्ट आंसर। अब नेक्स्ट देखिए, Which one of the following pair is correctly matched? निम्नलिखित में से कौन सा जोड़ा सही ढंग से मैच है? यहाँ पे देखिए गल्फ ऑफ मर्तबान आपके यांगोन, गल्फ ऑफ टोंगकिन आपके शंघाई, गल्फ ऑफ मन्नार आपके ट्रिकोम्बली एंड गल्फ और अबाका आपके कैरियो। चार गल्फ है, खाड़ी है और उनकी जगह है। अब आपको बताना है कि इसमें से कौन सा पेयर करेक्टली मैच्ड है। इसका मतलब तीन इनमें से गलत है, एक ही पेयर यहाँ पे सही तरीके से मैच है। देखिए दोस्तों यहाँ पे आपका जो बिल्कुल करेक्ट आंसर कहलाएगा दोस्तों वो बनता है आपका ए, मतलब कि गल्फ ऑफ मर्तबान आपके यांगोन में आती है। ए स्टेटमेंट पूरी तरह से सही है, जबकि बी, सी और डी ये हो जाते हैं गलत। ए स्टेटमेंट वाले बिल्कुल करेक्ट कर लीजिए, A is the right answer. Next देखिए, in which one of the following countries is a Barail range located? निम्न में से कौन से देश में बराइल रेंज स्थित है? अफगानिस्तान, श्रीलंका, पाकिस्तान या फिर इंडिया? कहां पे आपके बराइल रेंज आती है? इसके बारे में मैं सिर्फ इतना बोलूंगी कि अब, अब देशभक्ति का वक्त आ गया है, जागो अपने देश के बारे में, क्योंकि बराइल रेंज और कहीं नहीं है गाइस, ये आती है हमारे इंडिया के अंदर। इंडिया के अंदर आती है आपके बराइल रेंज। आप लोग अफगानिस्तान में चले गए, श्रीलंका में चले गए, पाकिस्तान में भी चले गए होंगे, बट इंडिया को किसी ने इमेजिन कम लोगों ने ही किया होगा। तो जिन्होंने इंडिया को इमेजिन किया है वो प्लस फोर करो इस बात पे तो, क्योंकि बराइल रेंज हमारे इंडिया का हिस्सा है। इंडिया में भी कहाँ मिलती है बराइल रेंज? यहाँ पे देखिए गाइज, आपके जो सिक्किम आता है, मतलब कि जो सेवन सिस्टर्स आती है, सेवन सिस्टर्स के अंदर बराइल रेंज हमें देखने को मिलेगी। यहाँ पे ये देखिए, यहाँ पे आपको दिखने पे आ रही होगी बराइल रेंज, क्लियरली विजिबल है यहाँ पे। यहाँ पे आती है आपके मिजो हिल्स, यहाँ पर आती है आपके मिखीर हिल्स, नागा हिल्स, इन सब से घिरी हुई आती है आपके बाराइल रेंज। कहाँ आती है ये? आपके ईस्टर्न हिमालय का पार्ट है। ईस्टर्न हिमालय में आपके बराइल रेंज देखने को मिलती है। गारो, खासी, जयंतिया हिल्स के बिल्कुल पैरेलल चलिए, ऊपर आ जाएगी आपके मिखीर हिल्स, यहाँ पर आ जाएगी आपके पटकाई हिल्स, देन इसके बीच में मिलेगी आपको बराई हिल्स, ऊपर नागा हिल्स और फिर मिजो हिल्स। चार पांच हिल्स के नाम आपको यहाँ भी याद हो जाने चाहिए। गारो, खासी, जयंती एक साथ है, मिखीर उसके जस्ट ऊपर है, उसके पास में आती है आपके पटकाई, देन नागा, फिर बराइल और फिर मिजो हिल्स। बिल्कुल अच्छे से याद रख लीजिएगा।
ओके, तो ये सवाल काफी अच्छा था। नेक्स्ट देखिए, बताना है आपको Tonle Sap lake, one of the world largest fresh water fishers, is replenished by which one of the following river. दुनिया की सबसे ताजे पानी की, आ, दुनिया की सबसे बड़ी ताजे पानी की मछलियों में से एक टॉनले सीप झील निम्नलिखित नदियों में से किसके द्वारा फिर से भर दी जाती है? जमा कर दिए जाते हैं, डिपॉजिट्स जमा कर दिए जाते हैं। मतलब ताजे पानी की ऐसी झील है जहां पे बहुत ज्यादा मात्रा में मछलियां भी होती है। तो आपको बताना है कि किसके द्वारा फिर से उसमें भर दिया जाता है, यांगटी सीक्यांग, सॉरी यांगटी, इरावदी, मीकांग या फिर सेल्विन। ओके, तो जहां तक मुझे लगता है सभी लोगों ने पकड़ लिया होगा, C is the right answer guys, आपकी मीकांग नदी। मीकांग रिवर के द्वारा उसको क्या कर दिया जाता है, फिर से उसको फुलफिल कर दिया जाता है। ये दुनिया की सबसे अच्छी मीठे पानी की झीलों में से एक मानी जाती है, ठीक है। मीकांग रिवर आपका इसमें सबसे बड़ा काम करती है। ओके, तो ये एक फैक्चुअल सवाल था जिसका जवाब मैंने आपको दे दिया है। Let's move to our next question, question number 11। Consider the following statement. Costa Rica is a leading exporter of coca. Malaysia is a leading exporter of rubber. Which one of the following statement above is are correct? First, first only, second only, the both and neither one nor two. आपको क्या लगता है दोस्तों, इसका क्या आंसर निकल के आएगा? हमेशा एक चीज को ध्यान में रखिएगा कि जब यहाँ पे ये ऑप्शन आ जाता है, इसका मतलब ये नहीं है कि आप इसको पूरी तरह से स्किप करेंगे। कई बार ये क्वेश्चन भी 100% बाजी मार ले जाता है और आज के टाइम पर यही हुआ है, आज की क्लास में यही हुआ है। इस क्वेश्चन ने अपनी बाजी मार ली है, मतलब ये कि यहाँ पे डी आंसर आपका करेक्ट होगा। पहला तो ये कि Costa Rica is a leading exporter of coca, जबकि ऐसा नहीं है गाइस। आपने घाना का नाम सुना होगा, घाना अफ्रीका के अंदर, ये आपके सबसे बड़ा लीडिंग एक्सपोर्टर, और Malaysia is a leading exporter of rubber, जबकि यहां पर आ जाता है आपके मलेशिया की जगह इंडोनेशिया।
तो दोनों ही सवाल हो जाते हैं यहाँ पे गलत, दोनों ही स्टेटमेंट है पूरी तरह से गलत। That is why D is the right answer. तो मेरे हिसाब से कितने भी लोगों ने डी को पता नहीं किया है, नहीं किया है, जिन्होंने किया है वो तारीफ के काबिल हैं। जितनों, जिन्होंने ये सोचा कि जो एक सेट परंपरा चल रही थी कि इसको हमें स्किप करना है, उस परंपरा को उन्होंने तोड़ा और डी को आंसर को अटेम्प्ट किया। डी वाले कर लें प्लस टू, डी हो जाएगा इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर। ऑल दो एग्जाम में ऐसे क्वेश्चन आने के चांस, चांसेस वन परसेंट है, पर फिर भी वन परसेंट भी हम लेके चलेंगे, तो यहाँ पे डी हो जाएगा करेक्ट आंसर। ओके, नेक्स्ट देखिए, ये देखिए यहाँ पे कोस्टा रिका कहाँ पे आ रहा है आपके, ये आ रहा है गाइस आपके कैरेबियन सी के आसपास, ठीक है। कहाँ पे आ रहा है? कैरेबियन सी पैसिफिक ओशन के बीच में, मतलब कि मिड अमेरिका, मध्य सेंट्रल अमेरिका के बीच में, मध्य अमेरिका के बीच में आ रहा है आपके कोस्टा रिका, ठीक है। चलिए नेक्स्ट देखिए, among the following South Asian countries which one has the highest level of urbanisation. निम्नलिखित दक्षिण एशियाई देशों में से किसका शहरीकरण उच्चतम स्तर पर है? श्रीलंका, बांग्लादेश, पाकिस्तान या फिर नेपाल। शहरीकरण के बारे में बताना है किसका सबसे ऊपर है। इतना देखिए यहाँ पे बहुत ही एक माइनर लेवल पे सवाल पूछे गए हैं। लाइक अगर मैं इमेजिन करूं इंडिया को, देखिए कुछ, चलिए तो बहुत ही बकवास है, छोड़िए। यहाँ पे देखिए बात करूं दोस्तों पाकिस्तान की, पाकिस्तान, भारत, नेपाल, बांग्ला, देन श्रीलंका, ठीक है, कुछ इस सीक्वेंस से बने हुए हैं। यहाँ पे सबसे ज्यादा जो आपके हाईएस्ट जो अर्बनाइजेशन है गाइस वो पाकिस्तान में है, अमोंग थर्टी फाइव परसेंट, ठीक है। फर्स्ट नंबर पर आता है हमारा पाकिस्तान, थर्टी फाइव परसेंट वहां पे अर्बनाइजेशन है। देन उसके बाद में गाइस सेकंड नंबर पर आता है बांग्लादेश ट्वेंटी फाइव परसेंट के साथ में, फिर आता है श्रीलंका ट्वेंटी फोर परसेंट के साथ में, और नेपाल गाइस सबसे लास्ट के अंदर आता है अर्बनाइजेशन के मामले में, मतलब कि लगभग लगभग बारह परसेंट। तो यहाँ पे उनकी टोटल पॉपुलेशन का पूछा गया था कि किसकी अर्बनाइजेशन में सबसे ज्यादा है, तो पाकिस्तान। इन चार कंट्रीज की मैं बात कर रही हूँ, चार कंट्रीज से अगर ऑप्शन आता है तो पाकिस्तान पे थर्टी फाइव परसेंट वहां की जनता शहरी है, बांग्लादेश में ट्वेंटी फाइव परसेंट है, श्रीलंका में भी ट्वेंटी फोर परसेंट है, लेकिन नेपाल में सिर्फ और सिर्फ बारह परसेंट ही वहां की जनता शहरी है। इसका मतलब नेपाल आज भी पूरी तरह से, जिसे बोला जाता है ना, कृषि प्रधान देश है, या वहां की आज भी काफी लोग शहरों में ना रह के गांव में अपना जो लाइफस्टाइल है उसको इमेजिन करते हैं, वहीं रहते हैं।
नेक्स्ट देखिए, which one of the following countries has the largest forest area in the world? बहुत ही अच्छा सवाल है, किसने इस दुनिया का सबसे बड़ा वन क्षेत्र है? Brazil, Canada, Russian Union, Russian Federation and United States of America. Okay, तो, अ, देखिए यहाँ पे आपके जो सबसे बड़ा आ रहा है कि लार्जेस्ट फॉरेस्ट एरिया, तो लार्जेस्ट फॉरेस्ट एरिया एक दुनिया के बहुत ही बड़े देशों में से एक रशिया के पास में ही देखने को मिलेगा। मतलब कि रशियन फेडरेशन के पास में दुनिया का सबसे ज़्यादा फॉरेस्ट एरिया देखने को मिलेगा। काफ़ी कुछ इनकी, अ, जो, अ, एरिया है उसके अंदर, अ, फॉरेस्ट की मात्रा काफ़ी ज़्यादा है। इंडिया की अगर मैं बात करूँ दोस्तों तो इंडिया को लेकर के हाल ही के जो ट्रेंड्स आए थे इसमें पहले ये लगभग लगभग 18% के आसपास थी, अभी बताया जा रहा है कि 20 प्लस परसेंट के आसपास चल रहा है, मतलब कि 20 से ज़्यादा इंडिया के अंदर हो चुका है। 20 से 25 के बीच में यहाँ का टोटल जो फॉरेस्ट एरिया है वो यहाँ के टोटल लैंड का 25% माना जाता है। लेकिन अगर मैं वर्ल्ड की बात करूँ तो ये रशियन फेडरेशन मतलब कि रशियन यूनियन, क्योंकि अपने आप में बहुत बड़ी यूनियन है, बहुत बड़े देश हैं, सबसे बड़े देशों के अंदर इसकी गिनती की जाती है, तो इसीलिए इन्हीं के पास में सबसे ज़्यादा आपके फॉरेस्ट का एरिया ये कवर करते हैं। सो दैट इज वाई हमारा यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा Russian Union. C is the right answer guys. Okay, तो चलिए guys, thank you so much आज की क्लास में मेरे साथ में जुड़ने के लिए, ज्वाइन करने के लिए। उम्मीद करती हूँ आज की क्लास आप सभी को पसंद आई होगी। अगर दोस्तों आज की क्लास आपको पसंद आई है तो क्लास को मैक्सिमम ऑफ मैक्सिमम क्लास को शेयर करने की कोशिश करें, इसको फिर, फिर से रिवाइज करके देखें, रिपीट करके देखें, क्योंकि एग्जाम पास आ रही है। और आपको फिर से बता दूं गाइस, फर्स्ट नवंबर भी आ रही है, क्योंकि फर्स्ट नवंबर से आपकी 15% फीस में इंक्रीमेंट हो जाएगा। तो जो भी मेरे साथी हैं सब्सक्रिप्शन का सोच रहे हैं तो देखिए दोस्तों सोचिए मत, जल्दी से सब्सक्रिप्शन लीजिए और अपने सब्सक्रिप्शन में और डिस्काउंट पाने के लिए रेफरल कोड यूज कर सकते हैं you ji C one zero, मतलब कि यूनिवर्सिटी ग्रांट कमीशन 10 लगा दोगे तो 10% का डिस्काउंट मिल जाएगा। वहां पर आपको पेपर 1 पेपर 2 दोनों की ही बिल्कुल कंबाइंड क्लासेस वहां पे देखने को मिलेगी। बस कोड याद रखिएगा ugc 10। और जैसा कि आप सभी जानते हैं कि आप लोगों के लिए मेरी क्लासेस डबल धमाका भी चल रहा है। सुबह 8 बजे स्पेशल पे मैं लेती हूँ क्लासेस, जो कि हमारी होने वाला हो चुकी है आज की, और आपकी, और फिर मैं लेती हूँ दोस्तों आपके दोपहर को 12 बजे। दोनों में बिल्कुल डिफरेंट mcqs में करवाती हूँ, हाई लेवल के mcqs लेकर आती हूँ, क्योंकि ये नेट का एग्जाम है। ट्रेंड्स को अगर आप देखेंगे तो नेट एग्जाम का पैटर्न रेगुलरली बदल रहा है। अब हम प्रीवियस ईयर क्वेश्चन भी कवर करेंगे, मतलब कि आपका जो सैटरडे, आपको आपके जो वीकेंड आ रहा है, मतलब अपकमिंग जो सैटरडे आ रहा है, उसमें आप लोगों के लिए मैं स्पेशली प्रीवियस ईयर क्वेश्चन की सीरीज लेकर आऊंगी कल। तो कल की क्लास में मेरे साथ में आप लोग जुड़ सकते हैं। यही हमारी 15 डेज की सीरीज चलने वाली है, क्योंकि रेगुलर 15 दिन बिना किसी एक भी छुट्टी के मैं ये क्लास लेने वाली हूँ। उम्मीद करूंगी कि आप भी ये क्लास उसी जोश के साथ में और बिना किसी स्किप के साथ में लें।
Okay guys, thank you so much. अगर आप सभी को क्लास अच्छी लगी हो तो क्लास को मैक्सिमम शेयर करिए, अभी तो शेयर करने की बात है, लाइक करना चाहो तो लाइक कर दीजिए, शेयर ज़रूर कीजिए। और जो चैनल पे आज पहली बार आए हैं दोस्तों, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, क्योंकि ये एकमात्र ऐसा चैनल है जो आपको नेट की रेगुलर क्लासेस अवेलेबल कराता है daily, without, without any skip of a day, किसी भी दिन का स्किपमेंट नहीं होता है और आपके लिए रेगुलर क्लासेस आती हैं। तो बेल आइकन को जरूर दबाइए जब भी चैनल को सब्सक्राइब करें guys. Thank you so much, have a nice day guys, bye bye.